नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS Prep पर। विज्ञान के अंतर्गत हम लोग केमिस्ट्री का अध्ययन पूरा कर चुके थे और अब हम BIOLOGY का अध्ययन कर रहे हैं, जीव विज्ञान का, यानी कि जीएस के जो प्रश्न जीव विज्ञान से पूछे जाते हैं उनका अध्ययन हम कर रहे हैं। इसके दो पार्ट हम डिस्कस कर चुके थे, आज ये तीसरा पार्ट है। तीसरे पार्ट के अंतर्गत हम आगे के डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। आप लोग इनको जरूर देख लीजिए, सारे प्रश्न देख के जाइए। ये प्रश्नोत्तर फॉर्म में है, कुछ डिटेल में हम बात कर लेते हैं जिससे कि अगल बगल के जो भी फैक्ट्स हैं, जैसे कोई प्रश्न पूछा गया उसके इर्द गिर्द के जो फैक्ट्स हैं वो आपके तैयार हो जाए, इसीलिए थोड़ी सी बात करते हैं। मैं ओम प्रकाश पांडे, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं इस तीसरे पार्ट की यात्रा को। सूक्ष्म जीवाणु को देखा जा सकता है, यह प्रश्न पूछा गया तो कंपाउंड खुर्दबीन या कंपाउंड माइक्रोस्कोप, अंग्रेजी में कहेंगे माइक्रोस्कोप। कभी-कभी अंग्रेजी वाला शब्द ही देवनागरी लिपि में लिख के पूछ लेता है, तो दोनों चीजों को हमको ध्यान में रखना चाहिए। इसके द्वारा देखा जा सकता है। मरुस्थलीय पौधों की जड़ें लंबी होती हैं, कथन कारण में यह प्रश्न पूछा जा सकता है, या ऐसे स्टेटमेंट देके क्यों होती है, क्योंकि जड़ें पानी की तलाश में लंबी हो जाती हैं, पानी की तलाश होती है और पानी की तलाश में वो नीचे लंबी होती चली जाती हैं। मरुस्थल में फ्रेटोफाइटस मिलते हैं, यानी कि ऐसे पादप जिनमें लंबी 20 से 30 मीटर फीट, 20 से 30 फीट गहरी मूसला जड़ें होती हैं। यहाँ आपको प्रश्न कैसे तैयार करना है कि फ्रेटोफाइटस किसे कहते हैं, तो ऐसे पौधे जिनकी जड़ें लंबी होती हैं, 20 से 30 फीट लंबी जड़ें होती हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। शुष्क जलवायु में जो भांति-भांति अनुकूलित पेड़ पौधे पाए जाते हैं, बहुत सारे पाए जाते हैं जो कि वहाँ पे अनुकूलन करते हैं, तो उनको मरुद्भिद कहते हैं। शुष्क जलवायु में पाए जाने वाले जो पौधे होते हैं उनको मरुद्भिद कहते हैं। मरुभूमि के पादप अधिकतर क्या होते हैं, ये मांसल होते हैं, है ना, मांसल होते हैं। और क्योंकि इनको पानी कम मिलता है तो वैसे समय में ये कैसे जीवित रहेंगे, कैसे ये अपनी लाइफ साइकिल चलाएंगे, ठीक है ना। तो ये मांसल ध्यान रखिएगा। पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उनको क्या कहते हैं, तो नमक युक्त मिट्टी में जो पौधे उगते हैं उनको हैलोफाइट कहते हैं। हाइड्रोफाइट क्या होते हैं, तो जलीय पौधे जो होते हैं, जो जल में होते हैं, उनको हाइड्रोफाइट कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे फैक्ट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। प्रश्न सुमेलित करने में भी पूछा जा सकता है, ऐसे लिख देगा जलीय पौधे और आगे कुछ दे देगा, मान लीजिए हाइड्रोफाइट दिया तब तो सही है, नहीं तो आपको सुमेलन करना होगा। कभी-कभी गलत सही में पूछ लेता है। अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं, तो अधिकांश कीट जो हैं वो ट्रैकियल सिस्टम से अपना जो है श्वसन करते हैं, वातक तंत्र से श्वसन करते हैं। और जमी हुई झील के अंदर मछली जीवित रह सकती है, ऐसा कैसे संभव हो पाता है, तो जो जमी हुई झील होती है उसके तलों के निकट पानी नहीं जमता है, नीचे पानी नहीं जमता है, ऊपर तो जमा रहता है लेकिन तल में पानी नहीं जमता है उन झीलों में, तो तल के पास पानी रहता है, उसमें ये जीवित रहती हैं।
सेब के फल में लाली का कारण क्या होता है? ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कई आयोगों में। एंथोसाइनिन के कारण सेब का फल रेड कलर का होता है, लाल होता है। किस कारण से? एंथोसाइनिन। टमाटर में लाल रंग का कारण लाइकोपीन। टमाटर लाइकोपीन, सबका कारण अलग अलग है, ध्यान रखिएगा। पपीते में पीले रंग का कारण क्या होता है? ये कैरिकोजेंथिन होता है, कैरिकोजेंथिन। ऐसे खमीर का उदाहरण पूछा जा रहा है, खमीर किसका उदाहरण है, मतलब खमीर किस चीज का उदाहरण है? तो ये कवक का उदाहरण है। और क्योंकि खमीर एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव है, ये क्या होता है? कवक होता है और एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव होता है। दोनों चीजें इसके बारे में सही हैं। ईस्ट और मशरूम फफूंद है। मशरूम जो आप सब्जी खाते हैं, का एक बार एक प्रश्न पूछा गया था कि रसेदार सब्जी बनाने में, तो मशरूम की सूखी सब्जी भी आजकल होटल्स में मिलती है, घर पे भी आप बनाते हैं, लेकिन ये रसेदार सब्जी के लिए ज़्यादा जाना जाता है। तो ये मशरूम होता है और मशरूम क्या होता है? फफूंद होता है। ऐसे ईस्ट भी फफूंद है, ईस्ट मतलब फफूंद। और मशरूम क्या है ये फिर से देखिए, अंग्रेजी में फफूंद कहते हैं, हिंदी में क्या कहेंगे? मतलब फंगी, और ये क्या हो जाएगा? कवक। तो कवक ध्यान में रखना है आपको। कपास का प्रमुख घटक क्या है? तो सेलुलोज कपास का प्रमुख घटक है, है ना। मार्फिन किससे प्राप्त होती है? नशे की चीजें भी है ये सब। तो मार्फिन फलों से प्राप्त होती है। फल से, किस चीज के फल से प्राप्त होती है? कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। अफीम प्राप्त किया जाता है बिना पके फल के लैक्टेस से। अफीम कैसे प्राप्त किया जाता है? बिना फल के पके, मतलब बिना पके फल के लैक्टस से। चीरा लगा दिया जाता है, चीरा लगा के उसमें दूध आ जाता है और दूध का वो ही निकाल के अफीम बनाई जाती है। यहाँ पे देखिए कुछ इंफॉर्मेशन चीज़ें थी जिनका पिक्चर यहाँ पे लगा दिया गया है। सन, पटसन तथा जूट के तनों की रेटिंग से रेशा प्राप्त किया जाता है, जबकि कपास को फलों में स्थित बीज के बीजावरण में लगी रेशों से प्राप्त किया जाता है। तो ये तने, सन, पटसन और जूट, ये किसी पेड़ के तने के रेशे होते हैं, और जबकि कपास क्या होता है, उसके फलों में जो बीज होता है उसके अंदर का भाग होता है, उसका रेशा होता है। अब ये दो प्रकार के होते हैं, एक लिंट रेशा होता है और दूसरा फज रेशा होता है। लिंट रेशे व्यापारिक तौर पर अधिक महत्वपूर्ण होते हैं और फज रेशे कम महत्वपूर्ण होते हैं। प्रश्न यहाँ से भी बन सकता है, इसलिए इस पिक्चर को यहाँ पर लगाया गया है। ऐसे ये देखिए ट्रिटिकेल मानव निर्मित अनाज या धान्य है, है ना, ये प्रश्न पूछा गया था ना, जो कि प्रकृति में नहीं पाया जाता। वैज्ञानिकों ने ट्रिटिकेल जो बनाया है वो गेहूं यानी कि ट्रिटिकम और राई यानी शिकेल इसको बोलते हैं, तो दोनों को मिला के ट्रिटिकम का ट्रिटी और इसका सिकेल का केल, तो ट्रिटिकेल बनाया है। और इसका जो संकरण करके तैयार किया है तो गेहूं के मादा तथा राई के नर भाग का उपयोग किया जाता है इसमें, और इसका अनाज मूलतः स्वीडन एवं स्कॉटलैंड द्वारा उत्पन्न किया गया और इसको मुख्यतः पशुओं के चारे के रूप में उगाया जाता है। रोटी इसकी अच्छी नहीं बनती है, ठीक है ना। ऐसे एक कनोला, ये खाद्य का एक प्रकार है। आप इस समय जाएंगे, जब मॉल में किसी में घुसेंगे तो आपको वो, जब आप तेल, खाने वाले तेल की बात करेंगे तो वो हमेशा मस्टर्ड ऑयल की जगह आपसे कहेगा कि कनोला ले लो।
प्राथमिक तौर पर कीथ डाउनी एवं वाल्टर स्टीफेंस द्वारा 1970 में कनाडा में ये उत्पन्न किया गया। कैनोला के बीजों का उपयोग खाद्य तेल के उत्पादन में होता है, जो मानव उपभोग के लिए अनुकूल होता है। तो ये वही कनोला का तेल होता है, क्योंकि इसमें पारंपरिक रेप, रेपसीड की जो तेल होते हैं उनकी तुलना में यूरिसिक एसिड की मात्रा कम होती है, और यूरिसिक एसिड की कम, काफ़ी कम मात्रा के अतिरिक्त इसके पोषक गुण भी काफ़ी अलग होते हैं, यही कह के उसको मार्केट में इस समय बेचा जाता है। ऐसे ही जीवाणु की बात करें तो अति सूक्ष्म एवं साधारण जीव है। इसकी लंबाई दो से चार माइक्रोन, बहुत छोटा, मतलब आपको सूक्ष्मदर्शी से देखना पड़ेगा, होती है। किंतु कुछ जीवाणु साठ माइक्रोन तक की लंबाई के भी हो सकते हैं। कुछ सूक्ष्म जीवाणुओं को कंपाउंड खुर्दबीन, कंपाउंड माइक्रोस्कोप द्वारा देखा जा सकता है, क्योंकि ये किसी वस्तु को पंद्रह सौ से बीस गुना, पंद्रह, सॉरी, पंद्रह सौ से दो हज़ार गुना, कुछ में चार हज़ार गुना तक बड़ा करके ये दिखाता है। तो यहाँ पर आपको दो प्रकार की चीज़ें तैयार हो गई कि जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप है उसकी क्वालिटी, उसकी विशेषता क्या होती है, और जीवाणु के बारे में हमने यहाँ पर डिस्कशन कर लिया। पोषण के आधार पर जो जीवाणु होते हैं वो परपोषी तथा स्वपोषी, दो भागों में हम इनको कह सकते हैं। स्वपोषित जीवाणु कार्बन डाइऑक्साइड तथा अकार्बनिक पदार्थों से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। प्रश्न पूछा जाएगा कि जो स्वपोषित जीवाणु हैं वो अपना भोजन स्वयं कैसे बनाते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड तथा अकार्बनिक पदार्थों से बनाते हैं। ये जीवाणु दो प्रकार के, प्रकाश संश्लेषी तथा रसायन संश्लेषी होते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इन जीवाणुओं में हरित लवक का अभाव होता है। एक प्रश्न पूछा गया था कि जीवाणुओं में निम्नलिखित में से क्या नहीं पाया जाता, तो हर मतलब क्या पाया जाता है या नहीं पाया जाता, ऐसे करके जब प्रश्न बनेगा तो हरित लवक नहीं पाया जाता, स्टेटमेंट भी देके पूछ सकता है। कुछ जीवाणुओं में पर्णहरिम से मिलते जुलते रंगद्रव्य होते हैं जिनमें ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। तो कुछ जीवाणु प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी करते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि आप सोच लें कि जीवाणु नहीं करते हैं, ठीक है ना। शुष्क वातावरण में, मरुभूमि जैसे वातावरण में पाए जाने वाले, शुष्क वातावरण या मरुभूमि जैसे वातावरण में पाए जाने वाले जो पौधे होते हैं वो मरुद्भिद या जेरोफाइट्स कहलाते हैं। अपने शरीर को शुष्क वातावरण के प्रति पूर्णतया अनुकूलित कर लेते हैं। जल के उत्स्वेदन को कम करने के लिए अपनी बाह्य त्वचा ये क्या करते हैं, मोटी कर लेते हैं। यानी जो उनका उपचर्म होता है, क्यूटिकल होता है, उसमें मतलब उपचर्म की परत से ढकी रहती है इनकी बाह्य त्वचा, और पत्तियां क्या होती हैं, कांटों में परिवर्तित हो जाती हैं। देखिए ना, आप नागफनी के पौधे को देखिए, इसके अंतर्गत देखिए नागफनी है, मदार है, नेरियम है, है ना, ऐसे ही ये बायोफिल्म है। ये जो पौधे हैं, ये उदाहरण भी आपको ध्यान में रखने हैं कि ये इसी के अंतर्गत आते हैं, किसके, जेरोफाइट्स के, मरोद्भिद के अंतर्गत। सेब के फल में लाली का कारण क्या होता है, एंथोसाइनिन, हम पढ़ ही चुके हैं। ये वर्णी लवक है, इसी कारण ये, और लाल नारंगी रंग के वर्णक जैसे कैरोटीन गाजर में, टमाटर में लाइकोपिन, पीले रंग के वर्णक जैसे जेंथोफिल। अब यहाँ पे एक फैक्ट है कि हल्दी का पीला रंग किसके कारण होता है, तो ये जेंथोफिल के कारण होता है। और चुकंदर में विटरनिन होता है, तो चुकंदर भी आप याद रखिएगा, चुकंदर तो कितना रेड होता है, अलग सी बिल्कुल लाल री उसकी होती है, तो ये विटर्निन के वर्णक के कारण होता है, ठीक है ना। आगे हम बढ़ते हैं। पपीता का वास्तविक नाम कैरिका पपाया है। इसमें कैरोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि विटामिन ए का प्रीकर्सर होता है। तो ये आपको इसका एक तो कैरिका पपाया भी ध्यान में रखना है और ये ध्यान में रखना है, इसकी विशेषता है कि कैरोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसमें उपस्थित पैपैन एंजाइम, पपीता में जो पैपैन पाया जाता है, प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है और पेट के लिए इसको अच्छा माना जाता है ना। और पपीते में उपस्थित कैरिकाजेंथिन वर्णक के कारण इसका रंग पीला होता है, अभी हम प्रश्न देख चुके हैं। अफीम के पौधे में अभी जब हम बात कर रहे थे तो लैक्टस जो दूध को सुखाकर बनाया गया पदार्थ है। अफीम क्या होता है, पौधे के दूध को सुखाकर बनाया जाता है। अफीम का दूध निकालने के लिए उसके जो कच्चे फल होते हैं, जो अभी अपरिपक्व फल हैं, उनमें एक चीरा लगा दिया जाता है और दूध इससे निकलने लगता है, जो निकलकर सूख जाता है और यही अफीम के रूप में उसका उपयोग किया जाता है। आगे हम बात करें मार्फिन। अफीम की बात हो गई, मार्फिन अलग है। तो ये वैज्ञानिक नाम पैपावर सोमनिफेरम है और ये पोस्ता जो वही अभी अफीम में देखा था ना आपने कि अपरिपक्व फलों से प्राप्त की जाती है। पोस्ते का पौधा एक आवर्त बीजी पौधा प्लांट होता है, जिसमें अफीम तथा हीरोइन भी प्राप्त किए जाते हैं। मैंने बताया ना आपको। तो मार्फिन, अफीम और हीरोइन ये पोस्ते के पौधे, बताइए कितना धनी पौधा है, दुनिया इसके पीछे पगलाई हुई है। मार्फिन शब्द की उत्पत्ति मार्फियस से हुई है और इसका उपयोग दर्द निवारक औषधियों में भी किया जाता है, निद्रा कारक के रूप में। तो नशे के लिए ही नहीं, इसका इस रूप में भी उपयोग होता है। मार्फिन का सीधा प्रभाव केंद्रीय नर्वस सिस्टम पर पड़ता है, सीधा जाके वहीं पर यह अटैक करता है। यानी कि इसकी जब लत लग जाएगी, लत लग गई वाली स्थिति होती है ना, तो फिर सही नहीं होगा। तो ये सारे कुछ फैक्ट्स थे जो पिक्चर के जरिए आपको दिखाया गया, मतलब फोटो था ये फैक्ट्स का। आनुवंशिकता पर जो प्रश्न पूछे गए हैं उसको हम देख लें तो वर्तमान आनुवंशिक विज्ञान का जनक कौन है? तो मेंडल को माना जाता है, ग्रेगर जॉन मेंडल। और मेंडल के आनुवंशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो लैंगिक जनन पर ही आधारित है, ये ध्यान रखिएगा, लैंगिक आप टिक करिएगा। जीनोम चित्रण का संबंध जीन्स का चित्रण करने से है, जीन्स मैपिंग जिसको बोलते हैं। जीवों में आनुवंशिक लक्षण संतान में किसके जरिए लाए जाते हैं? तो ये क्रोमोसोम जो पाए जाते हैं उसके जरिए लाए जाते हैं। हमारे शरीर में आनुवंशिकी की इकाई को क्या कहते हैं? जीन कहते हैं। जीन हमारे शरीर की क्या है? आनुवंशिकी की इकाई है। प्लोमान जीन या जंपिंग जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो बारबरा मैक्लिंटॉक, ये याद रखिएगा, बारबरा से, बारबार माने नाई होता है ना, तो जीन जंपिंग जीन ऐसे जंप कराया था इन्होंने, याद रखिएगा। डीएनए में उपलब्ध यौगिक कौन कौन से होते हैं? तो एडेनिन, गुआनिन और साइटोसिन होते हैं, ये ध्यान में रखना है आपको। आगे हम बात करें जैव उर्वरकों पे जो प्रश्न पूछे गए हैं, तो जैव उर्वरकता के रूप में किनका उपयोग होता है? तो एजोला एवं नील हरित शैवाल, ये जैव उर्वरक के स्रोत हैं, एजोला बायो फर्टिलाइजर जिनको बोलते हैं, तो इनका उपयोग किया जाता है। किस फसल में नील हरित शैवाल मुख्यतः जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग की जाती है? अगर ये आपसे पूछा जाए तो इसमें धान टिक करिएगा, गेहूं मत मारिएगा, धान होता है। और निम्न के साथ मिलाने से एजोला एक अच्छा उर्वरक बन जाता है, नील हरित शैवाल के साथ मिलाने से। एजोला एक जलीय फर्न है, ये भी एजोला के बारे में आपको ध्यान में रखना है। सोयाबीन में नाइट्रोजन यानी नाइट्रोजन, नाइट्रोजन स्थिरीकरण की बात हो रही है, नाइट्रोजन फिक्सेशन की के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया कौन सा है? तो ये राइजोबियम जैपोनिकम है, राइजोबियम जैपोनिकम, याद रखिएगा। टू फोर डी ये खरपतवार नाशी है और जिनका भी खेती से थोड़ा बहुत संबंध होगा इसके बारे में जानते होंगे। अब नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जो जैव उर्वरक हैं उनके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। और राइजोबियम है, एजोटोबैक्टर है, एजोस्प्रिलम है, एजेटोबैक्टर, वीजीए और एजोला, ये सारे नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जैव उर्वरक हैं। फास्फोरस घुलाने वाले जैव उर्वरक तो बैसिलस, सीडोमोनास और एस्परजिलस, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ऐसे कंपोस्टिंग एक्सेलरेटर क्या है? तो सेलुलोटिक या ट्राइकोडर्मा या लिग्नोटिक ह्यूमिकोला इसको बोलते हैं, है ना। और पौधों की वृद्धि को प्रोत्साहित करने वाले राइजोबैक्टीरिया, तो ये सीडोमोनास की प्रजाति के होते हैं जो पौधों में वृद्धि को प्रोत्साहित करते हैं। इस प्रकार नील हरित शैवाल और एजोला जैव उर्वरक हैं। और ये अल्फा अल्फा उसमें विकल्प में दिया था जो ये प्रश्न पूछा गया था, तो ये फलीदार पौधा होता है अल्फा अल्फा, ठीक है ना। तो इसके हमको क्या करना है, हमको तो केवल अपने फैक्ट निकालने हैं, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या पूछा जा सकता है, कैसे भी निकले और कैसे हमको याद हो जाए, बस ये हमको ध्यान में रखना है। ऐसे विभिन्न फसलों में जैव उर्वरक के रूप में सूक्ष्म जीवों जैसे कि एजेटोबैक्टर, एजेसोस्पिरिलम, राइजोबियम, नील हरित शैवाल और फास्फेट सोलुबिलाइजिंग बैक्टीरिया का प्रयोग किया जाता है। अब ये फैक्ट आप याद रखेंगे तो कई प्रश्नों में ये काम आने वाला है। और ये सभी सूक्ष्म जीव जो होते हैं ये विभिन्न प्रक्रियाओं यथा नाइट्रोजन निर्धारण, फास्फेट सोल्यूबलाइजर एवं पौध वृद्धि तत्वों के उत्पादन द्वारा पौधों में के वर्धन को प्रोत्साहित करते हैं। और नील हरित शैवाल का उपयोग जैव उर्वरक के रूप में नत्रजन आपूर्ति है तो धान की फसल में किया जाता है, हम लोग ये डिस्कस कर चुके हैं। तो इस तरह से अगला एक ये देखिए थोड़ा सा और है, इसको देख के हम समाप्त करते हैं। कुछ बैक्टीरिया एवं नील हरित शैवाल वायुमंडलीय नाइट्रोजन को अमोनिया में अपचयित करने का कार्य करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए प्रश्न, नील हरित शैवाल ऐसा करता है, तो हाँ करता है। इसके अलावा कुछ बैक्टीरिया और करते हैं, उनमें से कुछ हरे पौधों के साथ सहयोगी अथवा सहजीवी के रूप में जीवित रहते हैं। जैसे लेगुमोचेसे ग्रंथित बैक्टीरिया राइजोबियम है जो झुंड विशेष में प्राप्त होते हैं, यह आपको ध्यान में रखना है। लेगुमचोसे विभिन्न फसलों में अलग अलग तरह के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी हैं। जैसे सोयाबीन में राइजोबियम जैपोनिकस पाया जाता है। तीन पतिया घास एक होती है, अंग्रेजी में इसको क्लोवर बोलते हैं, इसमें राइजोबियम ट्राइफोली, तीन पतिया घास है, ट्राइफोली याद रखिएगा पाया जाता है। लुकर्ने राइजोबियम मेलिलेती पाया जाता है। ऐसे ही जलीय फर्न यानी कि एक्वेटिक फर्न जो है इसमें एनोबाइना एजोलाई पाया जाता है। और गुन्नेरा माइक्रोफाइला इसमें नोस्टोक मस्कोरम पाया जाता है। हो सकता है आपको ये चीज़ें थोड़ी अटपटी लगें, याद ना हो रही हों, लेकिन फिर भी एक बार अगर आप देखे रहेंगे ना तो थोड़ा सा एक इमेज बना रहता है, जो भी फैक्ट आप पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन आसानी से हो जाते हैं। अगले पार्ट के साथ जल्दी मिलते हैं, अच्छे से पढ़ते रहिए, जल्दी सेलेक्ट होइए। Thank you, thank you very much, all the best.